हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Cetirizinetablet के बारे में कि ये दवा कब दी जाती है, यानी कि इसके उपयोग क्या है, और साथ ही हम इसके डोज के बारे में भी जानेंगे कि ये दवा कितनी मात्रा में दी जा सकती है। इसके अलावा हम इस दवा के side effect, precaution, brand name के बारे में भी जानेंगे। सो video को बिना स्किप किए एंड तक देखें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सबसे पहले नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा और साथ ही बगल वाली घंटी यानी कि बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले लेटेस्ट एंड न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, सेटिरिज़िन यह एक ऐसी दवा है जो एंटीहिस्टामाइन क्लास से बिलोंग करती है। ये दवा एलर्जिक सिम्टम्स जैसे कि आँख से पानी आना, खुजली, ईचिंग, नाक से पानी बहना, छींके आना, इन जैसी कंडीशन में ट्रीटमेंट के तौर पर इस दवा का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, सिट्रिजिन यह इस दवा का जेनेरिक नेम है, मूल नाम है। ये दवा आपको मार्केट में सिट्रिजिन इस जेनेरिक नेम के अलावा जिनसेट, ओकासेट, इन कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम से भी ये दवा आपको मार्केट में मिल जाएगी। दोस्तों, इस दवा का उपयोग मुख्य रूप से सर्दी, खांसी, जुकाम इन जैसी कंडीशन में ट्रीटमेंट के तौर पर किया जाता है। इसके अलावा एलर्जिक कंडीशन में खुजली, नाक से पानी बहना, आँख में, नाक में खुजली होना, इन जैसी समस्याओं से राहत पाने के लिए भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, डोज की बात की जाए तो ये दवा दिन में दो बार सुबह शाम खाना खाने के बाद ली जाती है। वैसे इसका जो डोज है ये पूरी तरह से आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे, आपकी मेडिकल कंडीशन को भी मद्देनज़र रखते हुए। सो इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ले। अगर आप ऐसे ही इमरजेंसी में लेना चाहते हैं तो इसे दिन में दो बार लिया जा सकता है। ध्यान रहे दोस्तों, इस दवा को लेने के बाद किसी भी हेवी मशीनरी पर काम ना करें, ड्राइविंग ना करें, क्योंकि ये दवा लेने के बाद आपको डिजीनेस यानी कि नींद भी आ सकती है और इस दवा के साथ कभी भी अल्कोहल का सेवन ना करें। दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए, मतलब ये दवा लेने के बाद क्या-क्या दुष्परिणाम नज़र आ सकते हैं, तो दोस्तों इसके कारण आपको नींद आ सकती है, थकान आप महसूस कर सकते हैं, देन कॉन्स्टिपेशन, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट नज़र आ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको इनमें से या फिर कोई और साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और दवा को लेना तुरंत बंद करें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो की जानकारी हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही medicine रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।